आदरणीय doctor Ashok Dalwai ji, secretary agriculture Bharat सरकार, मंच पे को पैनलिस्ट और दोस्तों, हमारी राष्ट्रभाषा हिंदी को हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी ने पहचान दिलवाई, जबकि 70 साल से राजभाषा आयोग बना हुआ था और हिंदी की कोई कदर नहीं थी। मैं इंग्लिश में बोल सकता हूँ और प्रेजेंटेशन कर सकता हूँ, लेकिन मैं कोई प्रेजेंटेशन नहीं लाया। मैं सीधी सीधी देसी भाषा में बात करना पसंद करूँगा। अभी तक हमारे देश में फूड शॉर्टेज होती थी और 1965 का ज़माना जब हम अमेरिका से लाल गेहूँ भीख में मांग के खाया करते थे। Credit goes to scientist like doctor Norman Borlaug, doctor Swaminathan, जिन्होंने सीड की नई वैरायटियाँ देश को दी और उसके बाद हमारे देश में पहला ग्रीन रेवोल्यूशन आया। उस टाइम न्यूट्रिशन की बात नहीं थी, भूख, पेट की भूख शांत करने की बात थी। तो फूड सिक्योरिटी में हम न्यू-, न्यूट्रिशन की बात अब शुरू हुई है, जैसे जैसे लोगों की आमदनी बढ़ना शुरू हुई है और हमारे देश में भी आज दूसरा ग्रीन रेवोल्यूशन आ चुका है, लेकिन वो दबे पांव से आया और लोगों को पता भी नहीं लगा। और अब हमारे देश में एवर ग्रीन रेवोल्यूशन की ज़रूरत है। मैं कोट करना चाहूँगा, सन 2000 में हमारी कंट्री का एग्रीकल्चर जीडीपी सिर्फ 100 बिलियन डॉलर था और 2014 में वो बढ़कर तीन सौ सड़सठ बिलियन डॉलर हो गया। तो आप देखिए 2000 से 2014 तक हमने कितनी तरक्की की। ये 3 गुना से ज़्यादा जो हमारी जीडीपी एग्रीकल्चर में बढ़ी, उसमें main contribution milk products, dairy products and horticulture products. आज 33% शेयर हॉर्टिकल्चर का है, 33% डेयरी मिल्क एनिमल प्रोडक्ट्स का है और 33% सीरियल्स का है। तो आज बातें बहुत की जा सकती हैं, लेकिन प्रैक्टिकली जो हमारा किसान खेत में पसीना बहाता और ये सब पैदा करता है, उसको हम कैसे सपोर्ट कर सकते हैं, उसके लिए हम क्या कर सकते हैं। हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने डॉक्टर अशोक दलवई की चेयरमैनशिप में एक कमेटी बनाई है कि सन 2022 तक हम अपने किसानों की आमदनी दुगनी कैसे करें। डॉक्टर साहब के 4 वॉल्यूम्स पब्लिश हो चुके हैं और 2 वॉल्यूम मैं भी पढ़ चुका हूं।
और हमारे लोगों को बहुत सी गलत फहमियां हैं, सुनी सुनाई बातों पे हम विश्वास कर लेते हैं। अभी डॉक्टर साहब बोल रहे थे फिपरी से कि हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा रेजिड्यू है पेस्टिसाइड का। सॉरी टू से, अगर कोई ऑथेंटिक डाटा हो तो हमको ये बात करनी चाहिए। अगर पढ़े लिखे लोग भी गलत फहमी का शिकार होकर गलत बातों का प्रचार करेंगे तो उससे हमारे देश की बदनामी है। आज हमें बड़े गर्व से अपने किसानों को सैल्यूट करना चाहिए कि आज विश्व में भारत एग्रीकल्चर जीडीपी में दूसरे नंबर पर आ गया है। आज पहले नंबर पर भी हम आ सकते हैं, लेकिन उसके लिए आज हमारे किसान की क्या ज़रूरत है। आज हमारे देश में ज़्यादातर research, I am to sorry, doctor scientist लोग यूनिवर्सिटी के इधर उधर से पेपर पब्लिश करने के लिए रिसर्च करके मैंने इतने पेपर पब्लिश कर दिए। डॉक्टर एच पी सिंह या पुराने साइंटिस्ट लोगों की हम बात करें जो प्रैक्टिकली खेत में जाकर रिसर्च करते थे कि खेत में किसान की क्या समस्या है और उसको हमें कैसे दूर करना है। जबकि आज सच्चाई है, एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज़ में बिजनेस बन गया, प्राइवेट सेक्टर वाले आए, अपना प्रोडक्ट टेस्ट कराएं, उनको पैसे दें तो वो टेस्ट करेंगे। अगर किसान की कोई प्रॉब्लम है तो अपने आप एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के वैज्ञानिक किसान की समस्या समझ के उसके ऊपर रिसर्च करने, उसकी समस्या दूर करने के लिए काम नहीं करते हैं। तो वो रिसर्च किस काम की? आज लैब टू लैंड प्रोग्राम की बात की जाती है तो वो रिसर्च होनी चाहिए जैसे विदेशों में होती है, इंडस्ट्री के साथ, किसानों के साथ मिलकर कि भाई आपकी क्या समस्या है और उस समस्या का मिलकर यूनिवर्सिटी में रिसर्च की जाए, उसका सॉल्यूशन ढूंढा जाए और वह प्रैक्टिकली इस्तेमाल हो किसानों के द्वारा, इंडस्ट्री के द्वारा, ताकि देश का फायदा हो। लेकिन हमारे देश में सच्चाई ये है कि ऐसा नहीं हो रहा। आज किसानों तक डॉक्टर दलवई साहब काम कर रहे हैं उनकी इनकम दुगनी करने के लिए, लेकिन मैं भी थोड़ा सा अपना एक्सपीरियंस शेयर करना चाहूँगा। मैंने अभी कहा कि हमारा देश दूसरे नंबर पे है, हमारा एजी वेजिटेबल हॉर्टिकल्चर का प्रोडक्शन बड़ा है, लेकिन ऊंट अपने आप को बहुत लंबा समझता है, लेकिन पहाड़ के नीचे से गुजरता है तो उसको अपनी लंबाई का एहसास होता है।
आज अगर हम अपने आप को चीन से कंपेयर करें तो हम कहीं स्टैंड नहीं करते। चीन की एग्रीकल्चर लैंड हमसे कम, हमारी 142 मिलियन हेक्टेयर, चीन की 128 मिलियन हेक्टेयर। हमारे यहाँ एवरेज रेनफॉल 100, सॉरी, 1000 एम एम, चीन की रेनफॉल 600 एम एम। हमारा एवरेज लैंड साइज 1.15 हेक्टेयर, चाइना का लैंड साइज 0.6 हेक्टेयर। फिर वो कैसे आगे है? हमसे 3 गुना प्रोडक्शन 2014 में एज पर एफएओ चीन का एग्रीकल्चर से जीडीपी था 1005 मिलियन डॉलर। तो क्या चीन के लोग, चीन के किसान सुपर मानव है जो भगवान ने ऊपर से भेजे हैं? ऐसा नहीं है। चीन के किसानों को तकनीक मिल रही है, विज्ञान मिल रहा है, साइंस मिल रही है, और जिससे ये तरक्की हो रही है। और दुर्भाग्य का विषय है कि हमारे देश में हमारे किसान तक साइंस का फायदा जो पहुंचना चाहिए नहीं पहुंच रहा। पीछे एग्रीकल्चर टुडे का एक प्रोग्राम था, मेरा ख्याल है शायद दलवई साहब भी थे, इंडिया टुडे का, जिसमें काफ़ी किसान भाई भी आए हुए थे। और मैंने उनसे पूछा, हाथ खड़ा करके आप बताओ कि आप में से सरकार की तरफ से आपके पास कोई कृषि का ज्ञान आपको कुछ बताने आता है, तो सारे किसानों ने हाथ खड़ा करके कहा कि नहीं, आज तक हमारे पास सरकार की तरफ से कोई कृषि के ऊपर चर्चा करने, ज्ञान देने नहीं आया। अब ये कहने से तो बात नहीं बनेगी कि आज किसानों तक ज्ञान कैसे पहुंचाएं। हमने एक्सपेरिमेंट किया, आज देश में करीबन 4 लाख एग्रीकल्चर इनपुट डीलर्स हैं। कृषि मंत्रालय की एक संस्था है मैनेज, उन्होंने एक बहुत अच्छा डिप्लोमा कोर्स डीलर्स के लिए तैयार किया है और हमने मैनेज के साथ मिलकर जो कृषि उत्पादन किसानों तक पहुंचाते हैं, क्योंकि किसान सबसे ज़्यादा आज उन्हीं के टच में रहता है, तो उनकी मैनेज के साथ मिलके उनकी बीस हज़ार रुपये फीस थी, 50% फीस हमने सब्सिडी करी, दस हज़ार रुपये हमने दिया पर डीलर, दस हज़ार डीलर से दिलवाया और वो ट्रेनिंग प्रोग्राम शुरू किया। उसके बाद हमने गुजरात की 3 एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज़ में यही मिलकर ट्रेनिंग प्रोग्राम शुरू किया। तो आज मुझे गर्व है कि आज गुजरात, गुजरात की तीनों एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज़ में डीलर ट्रेनिंग का ये रेगुलर कोर्स बन चुका है और डीलर बीस हज़ार रुपये दे के खुद ट्रेनिंग ले रहे हैं, जबकि बाकी देश की दूसरी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज़ को हमने बहुत रिक्वेस्ट की, लेटर लिखे कि आप भी शुरू करें ये। अभी हमारी डीजी महापात्र साहब से 2 महीने पहले मीटिंग हुई थी और हमने रिक्वेस्ट की थी कि आप देश के सारी यूनिवर्सिटीज़ को, केवी केस को लिखें कि आज डीलर का ट्रेनिंग प्रोग्राम शुरू करें, तो हम डीलर के माध्यम से ये जो ज्ञान है किसानों तक पहुंचाएं और उनकी जो आमदनी बढ़ाने के लिए जो हमारे प्रधानमंत्री जी ने एक टारगेट दिया 2022 तक आमदनी दुगने करने के लिए, और जिसके लिए डॉक्टर अशोक दलवई साहब अपना काम कर रहे हैं और साथ में रेन फेड अथॉरिटी के भी सीईओ हैं। तो आज दूसरी पहली बात मैंने ज्ञान की करी कि किसान को ज्ञान चाहिए। दूसरी चीज़ है पानी, बिना पानी के कुछ नहीं है। डॉक्टर दलवई साहब की रिपोर्ट थी कि हमको छः लाख उनतालीस हज़ार नौ सौ करोड़ रुपए की आवश्यकता है अगर हम किसानों की आमदनी दुगना करना चाहें 2022 तक। मैं नहीं समझता शायद वित्त मंत्रालय इतना बड़ा बजट कृषि मंत्रालय को अलॉट कर पाए। ऐसे में हम किसानों तक पानी कैसे पहुंचा सकते हैं? पुराने जमाने में याद करें विनोबा भावे और गांधी जी को, जिन्होंने श्रमदान की बात करी थी। क्या आज हम फिर से श्रमदान की बात करके जो मनरेगा और दूसरे इश्यूज हैं, तो हर गांव में तालाब बनवा सकते हैं जो पानी वर्षा का आज सत्तर प्रतिशत से जाके ज़्यादा बह के नदियों में चला जाता है, समुद्र में चला जाता है। अगर हम उस वर्षा जल को रोक लें तो हमारे देश की कृषि की आमदनी दुगनी हो जाएगी, क्योंकि जहां सिंचाई है वहां पैदावार दुगनी तिगनी है, जहां सिंचाई नहीं है तो वहां आधे से भी कम पैदावार है। हम चाइना से क्यों कंपेयर करें, हम अगर अपने स्टेट में कंपेयर करें, डिस्ट्रिक्ट टू डिस्ट्रिक्ट कंपेयर करें, तो पैदावार का बहुत फर्क है। आज मक्का का अगर हाइब्रिड सीड लगा लें तो आप पाँच छः टन की प्रोडक्शन कर सकते हैं, और मक्का का ऑर्डिनरी सीड किसान यूज़ करता है तो उसकी पैदावार दो टन की होती है। आज हमको पता है कि मक्का का हाइब्रिड से अगर किसान को मिल जाए तो उसकी पैदावार बढ़ सकती है, उसकी आमदनी बढ़ सकती है। तो आज इसके लिए मिलकर public private partnership, private private partnership, अभी तक पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की बात हो रही थी, हम प्राइवेट प्राइवेट पार्टनरशिप की बात कर रहे हैं कि किसानों के ग्रुप और इंडस्ट्री मिलकर काम करें। आज भारत सरकार ने टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र के लिए कृषि विज्ञान केंद्र बनाए हैं, उनमें कुछ को छोड़ दें तो बाकी कृषि विज्ञान केंद्रों से किसानों को कोई फ़ायदा नहीं मिल रहा है। मैंने डीजी आईसीआर साहब को कहा था कि क्यों नहीं आप इनको प्राइवेट सेक्टर के साथ जोड़ देते कि अच्छी फर्टिलाइजर कंपनियां हैं, सीड कंपनियां हैं, पेस्टिसाइड कंपनियां हैं, उनको प्लेटफार्म मिले। केवीकेस बने थे तब उनका मेन मैंडेट था कि न्यू टेक्नोलॉजी को ट्राई करना, उसका डेमोन्स्ट्रेशन करना और उसके फायदे फार्मर्स को दिखाना, पहुंचाना। लेकिन सही मायनों में ये काम नहीं हो रहा और आज जो भी देश में एक्सटेंशन का काम हो रहा है उसमें प्राइवेट सेक्टर का बहुत बड़ा रोल है। आने वाले समय में अगर न्यूट्रिशन सिक्योरिटी हमको चाहिए तो आज हमारी फ्रूट वेजिटेबल्स की प्रोडक्शन चाइना के मुकाबले वन थर्ड है। अगर किसानों तक नई तकनीक पहुंच जाए और मार्केट, सबसे बड़ी बात है, मार्केट में आज बहुत बड़ा कंफ्यूजन है। एपीएमसी एक्ट या दूसरे एक्ट, आज जैसे हर इंडस्ट्रियलिस्ट को फ्रीडम है कि वो अपना माल कहीं भी बेचे, तो हर किसान के लिए फ्रीडम होनी चाहिए और किसानों की डायरेक्ट मार्केट बननी चाहिए, जहां किसान डायरेक्ट कंज्यूमर को अगर माल बेच सके तो जो बिचौलियों का प्रॉफिट है वो किसान के जेब में जाएगा कुछ, और कुछ कंज्यूमर को सस्ता मिलेगा, तो उससे बहुत बड़ा फायदा हो सकता है। दोस्तों, समय कम है, मैं डॉक्टर साहब ने जो पेस्टिसाइड में बात कही उसको और ज़रूर क्लेरिफाई करना चाहूँगा। डॉक्टर दलवई साहब ने रिपोर्ट अभी पब्लिश की है, उनकी सेकंड वॉल्यूम में ये लिखा कि हमारे देश की पेस्टिसाइड कंजम्पशन वर्ल्ड में लोएस्ट है। हमारे फार्मर की एग्रीकल्चर की जो 100% कॉस्ट है उसमें पेस्टिसाइड का कंट्रीब्यूशन सिर्फ 0.4% का है, 0.4%, जबकि ब्राजील के किसान का पेस्टिसाइड के ऊपर खर्चा 10% का है। हमारे यहाँ प्रति हेक्टेयर छह से छह सौ ग्राम पेस्टिसाइड का इस्तेमाल है, जबकि जापान में जाएं तो 11 किलो का इस्तेमाल है। तो हमारे लोगों को सच्चाई मालूम होना चाहिए। भारत सरकार के कृषि मंत्रालय के अंतर्गत एक ऑल इंडिया रेजिड्यू नेटवर्क है, जो जिसके अंतर्गत 22 लेबोरेटरीज हैं जो जीएलपी एक्रीडेटेड है और जो पूरे देश से हर प्रकार के खाने के, पानी के, सॉइल के 16,000 से ज़्यादा सैंपल टेस्ट करते हैं और उसके जो रिजल्ट हैं पेस्टिसाइड्स के, उसमें सिर्फ 2% सैंपल्स में रेजिड्यू एमआरएल से ज़्यादा पाया गया, जबकि यूरोप और दूसरे कंट्रीज में देखें तो वहाँ भी रेजिड्यू 4-5% से ज़्यादा पाया गया है। तो हमारे देश में पेस्टिसाइड का कोई इस्तेमाल नहीं है।
लेकिन जब रिसर्च की बात करें तो कुछ ऐसे एनजीओ हैं, कुछ ऐसे वैज्ञानिक हैं, मैं तो यहाँ तक कहूँगा ऐसे देशद्रोही हैं जो हमारे देश का नाम विदेशों में बदनाम कर रहे हैं। आज हिंदुस्तान विश्व में सबसे बड़ा एग्रीकल्चर प्रोडक्ट का एक्सपोर्टर बन सकता है। शायद कुछ विदेशी ताकतें नहीं चाहती कि हिंदुस्तान बड़ी ताकत बन के उभरे और एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स का सबसे बड़ा एक्सपोर्टर बने। वो किस किस्म की research JNU Jawaharlal Nehru agriculture university के एक साइंटिस्ट ने रिसर्च की, जिसमें 40 साल पहले बैन हो गए पेस्टिसाइड लाइक एल्ड्रिन, एंड्रीन, हेप्टाक्लोर का टेस्ट किया, इंटरनेशनल पेपर में पब्लिश किया और स्टूडेंट को पीएचडी तक की डिग्री दे दी। और जब भारत सरकार के कृषि मंत्रालय ने उनसे जवाब पूछा कि आप जवाब दीजिए, डॉक्टर ए के चक्रवर्ती साहब ने तीन उनको नोटिस भेजे, लेकिन आज तक जवाब देने नहीं आए। तो क्या ऐसी यूनिवर्सिटीज, ऐसे रिसर्च जो देशद्रोह का काम कर रहे हों, क्या अलाउ किए जाने चाहिए? आज जेएनयू को भी भारत सरकार का पैसा जाता है, टैक्स पेयर्स का पैसा जाता है, तो क्या ऐसे संस्थानों को आने वाले समय में सपोर्ट किया जाना चाहिए, या ये भी देखना चाहिए कि जो इस किस्म का देश के साथ देशद्रोह कर रहे हैं, गलत काम कर रहे हैं, देश की विदेशों में बदनामी कर रहे हैं। आज हमारे देश में अगर देखें तो मोदी जी ने जो इज्जत बढ़ाई है विदेशों में, हर तीसरा साइंटिस्ट भारतीय है। आज Indian brain, Indian scientist world में किसी से कम नहीं है। Rather Indian brain, Indian scientist, they are the best in the world. तो आज हमारे देश की इमेज अगर हम बढ़ाएं तो हम देश के लिए कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं, और हम सिर्फ बातें करें और देश की इमेज खराब करें तो उससे कोई फ़ायदा नहीं है। मैं तो दलवई साहब से निवेदन करूंगा कि समय निकाल कर प्राइवेट सेक्टर के साथ मिलकर बात करें कि हम मिलकर किसानों का, देश का कैसे भला कर सकते हैं, किसानों की आमदनी कैसे बढ़ा सकते हैं, देश की जीडीपी कैसे बढ़ा सकते हैं, देश का भला कैसे कर सकते हैं। एसोचैम का धन्यवाद, आप सब लोगों का धन्यवाद, आपने मुझे।